भगवान शिव से पूछा गया कि आप हमेशा विश्वास में कैसे रहते हैं, जबकि आपके कंठ में तो विष है। महादेव ने बहुत ही ज्यादा सुंदर उत्तर दिया है, मेरे कंठ में तो विष है, लेकिन हृदय में राम है, इसलिए मुझे सदा ही विश्वास है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित kamal shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 9 दिसंबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं भी देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। अगर अभी तक आपको नहीं मालूम तो बता दूं कि 2024 का राशिफल आप सभी की राशि के लिए इस चैनल पर अब आ चुका है। दिसंबर का राशिफल भी आ चुका है। अपना प्रेम उन वीडियोस पर जरूर बरसाइएगा। बात करते हैं पंचांग की। तारीख आज 9 दिसंबर 2023 है और दिन शनिवार का है। संवत 2080 का मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष चल रहा है। द्वादशी तिथि रहेगी। चित्रा नक्षत्र सुबह के दस बज के तिरालीस मिनट तक रहेगा और तुला राशि में चंद्रमा रहेगा। राहुकाल का समय सुबह के 9 बजे से लेके 10:30 बजे तक है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त दोपहर में दो बज के अड़तालीस मिनट से पांच बज के अड़तालीस मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा और उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ साबित होने वाला है, पर पूर्व दिशा में अगर आप यात्रा करने जा रहे हैं तो संभल जाइएगा, क्योंकि दिशाशूल दोष लग रहा है। और दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए क्या करेंगे? उड़द का उपयोग करेंगे अपनी यात्रा आरंभ करने से पहले। फिर बात आती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। संख्या योग, गजकेसरी योग, सुनफा योग, वरिष्ठ योग, उभयचर योग, भारती योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग और विमल योग का आपको साथ मिल रहा है आज के दिन। अब बात करते हैं लाख रुपए की, और लाख रुपए की बात में मैं आपको बता रहा हूं विशेष राजयोग के बारे में जिसका नाम है वेशी योग। वेशी योग कब बनता है? जब चंद्रमा को छोड़ करके सूर्य के दूसरे घर से कुछ ग्रह होते हैं। यह शुभ होगा या नहीं उस घर के ग्रह पर निर्भर करता है। अब ये योग वाले जातक जो हैं इनके संबंध बहुत ज्यादा होंगे और कड़ी मेहनत के साथ ही इनको सफलता मिलती है, यानी कि पूरी ही जिंदगी में संघर्ष के साथ में ही इनकी सफलता लिखी है। चलिए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की। आपके लिए सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का 7 और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए 75% इस समय में पॉजिटिविटी की बनती है, जिसके कारण जीवन साथी के द्वारा खास तौर पे आज के दिन सरप्राइज मिल सकता है।
प्लान कोई बहुत शानदार बन सकता है। गृहस्थ जीवन में आप सुख की प्राप्ति करेंगे, तो वहीं ऐसे समय में दाम्पत्य जीवन के अंदर कहें या अपने पारिवारिक जीवन में भी काफी ज्यादा खुशियां बटोरने का मौका आपके सामने आ रहा है। यंगस्टर्स भी हैं तो यंगस्टर्स के लिए भी यही कहूंगा कि अपने रिलेशनशिप में इस समय में खास तौर पे कुछ बेटर रेवलेशंस हो सकते हैं। इमोशंस के होंगे, बातों के हो सकते हैं। यहां पर कमाई की बात करते हैं, नौकरी पेशा इंसान की बात करते हैं और व्यापारी की बात करते हैं, तो यहां पर वित्तीय स्थिति खास तौर पे आपकी ज्यादा बेहतर बन रही है। फाइनेंसेस इस समय में आपके वापस उभर रहे हैं। यहां पे सेविंग्स करना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है, इस बारे में आपको ध्यान रखनी बात है। अब बात करते हैं सुख सुविधाओं की और घर में मांगलिक कार्यों की, तो ये भी इस समय में आपके लिए काफी ज्यादा बेटर समय देखने को मिल सकता है। या ये कहें कि घर में चाहे पूजा को लेकर के हो, कोई हवन हो, ये आज के दिन होता हुआ नजर आ सकता है। शुभ रंग रहेगा ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स है। सिचुएशन यहां पर आपके लिए सेम 75% पॉजिटिविटी की बन रही है और इस पॉजिटिविटी के साथ में खास तौर पे आज के दिन को हमें जो यूटिलाइज करना है वो है अपने आप को बेहतर बनाने के लिए। कहीं किसी के साथ में विवाद है तो आज के दिन जाके क्षमा मांग लें या फिर सामने वाले को मना लें, तो अपने आप चीज आपके लिए बेहतर हो सकती है। तो वहीं फाइनेंसेस को लेकर के भी इस समय में काफी ज्यादा अच्छी कमाई होने को देखेंगे और खास तौर पे ऐसे समय में कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट हो, कोई बड़ा ऑर्डर हो, ये इस समय में आ सकता है। शॉपिंग खास तौर पे ऐसे समय में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को लेकर के घर की सुख सुविधाओं में इलेक्ट्रिक गैजेट्स को इन्वॉल्व करते हुए आप करते नजर आएंगे। तो यंगस्टर्स भी ऐसे समय में अगर कोई भी एमएनसी की तरफ आगे बढ़ना चाहता है, यानी कि मल्टीनेशनल कंपनीज की तरफ जॉब सर्च कर रहा है, तो यहां पर आपको ये कह सकते हैं कि काफी ज्यादा फ्रूटफुल रिजल्ट मिलेंगे। फेवरेबल समय आपके लिए है, तो यहां पे अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं या फिर अपना रेज्यूमे यहां पे फॉरवर्ड कर रहे हैं तो आपके लिए काफी ज्यादा बेटर टाइम पीरियड है। ओवरऑल दिन काफी ज्यादा ब्राइट रहेगा, हैप्पीनेस रहेगी। तो यहां पर खुश मिजाज जिसे कहते हैं या फिर मजाकिया इंसान जिसे आप कहते हैं, वो आज के दिन आपके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स ज्यादा देखने को मिलेंगी। यहां पे लक का साथ भी आपको बहुत मिलेगा। तो काफी ऐसे काम जो अभी तक अनिश्चित तौर पे टल रहे थे या फिर पूरे नहीं हो पा रहे थे, तो उनके ऊपर आज के दिन अगर आप काम करते हैं तो यहां पे बेटर आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं मिथुन राशि की और आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं प्रत्यारी तारा का साथ है। अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स होंगे, 25% सपोर्ट मिल भी जाएगा। पर ऐसे समय में खास तौर पे मिथुन राशि को एक चीज से बच करके रहना है कि किसी भी इंसान का शोक संदेश हो उसको बहुत बहुत ज्यादा अपने ऊपर हावी ना होने दें। हो सकता है कि कोई बहुत अच्छा दोस्त हो, कोई रिलेटिव हो, कोई डिस्टेंट रिलेटिव हो, आज वहां पे जाना पड़े, पर ऐसे समय में जो उनकी सिचुएशन रही है उनके लास्ट मोमेंट्स में लाइफ की, उस चीज को अपने ऊपर ज्यादा हावी मत होने दीजिएगा, अपनी मानसिकता पर ज्यादा हावी मत होने दीजिएगा, क्योंकि ये आपको आज के दिन बहुत ज्यादा इफेक्ट कर सकती है। गलत लोगों की यहां पे साथ निभाने की कोशिश आपको और ज्यादा परेशान करेगी, तो वहीं फाइनेंशियल लॉसेस भी दे सकती है। व्यापारी वर्ग को भी यहां पे यही चेतावनी देता हूं, कई ऐसे लोग या ये कहूं खास तौर पे ऐसे क्लाइंट्स जो हैं जो बहुत ज्यादा खर्च नहीं करते आपके साथ में, पूरे मार्केट में घूम करके आते हैं, लॉयल कस्टमर्स नहीं है पर कस्टमर है, उस वजह से आपको एंटरटेन करना पड़ता है। तो ऐसे में आज के दिन ये कस्टमर बहुत ज्यादा आपका समय खा सकता है, आपसे बहुत सारी चीजें पूछ सकता है और उसके बाद में आपसे जो आप मानते हैं कि आपकी सेल्स हो जानी चाहिए, इतनी जानकारी देने के बावजूद भी आपको सेल्स करने का मौका यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। बहुत प्रैक्टिकल और लॉजिकल होकर के चलने की बात है। काफी छोटी-छोटी चीजें आसपास में जो आपके चल रही हैं, बातें चल रही हैं, वो आपको मेंटली इस समय में डिस्टर्ब कर सकती हैं। तो अपने आप को शांत रखने की कोशिश करें। यहाँ पे सबसे पहला, सबसे बेहतरीन उपाय अगर कहूं तो आज के दिन अगर घर के अंदर चांदी की ग्लास है तो उसमें ही पानी पीजिएगा पूरे ही दिन। और दूसरा, सुबह के समय बजरंग बाण का एक बार एक पाठ आप करके फिर अपने काम के लिए निकलिएगा। काफी ज्यादा पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। अपने स्वयं के अंदर भी एक इंटरनल एनर्जी जो है वो फ्लो होती हुई आपको जरूर महसूस होगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 6। अब बात करते हैं कर्क राशि की, और कर्क राशि के लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। सिचुएशन यहाँ पे 60% सपोर्ट की है, पर फोर्थ हाउस का चंद्रमा खास तौर पे ऐसे समय में बाधक बनेगा। चाहे हम दाम्पत्य जीवन में कहें, यहां पे बाधक बन सकता है, सुख नहीं प्राप्त हो पाएगा। पारिवारिक जीवन में उथल-पुथल ज्यादा देखने को मिलेगी, तो वहीं आर्थिक मोर्चे पर भी इस समय में खर्च आपके कुछ ज्यादा हो सकते हैं। ये कहें कि हम एस्पायर करते हैं किसी चीज को लेने के लिए, हो सकता है जो इंसान एलन सोली और लुई फिलिप के कपड़े पहनता है उसको लुई वितों के कपड़े पहनने हैं, गुची के कपड़े पहनने हैं, तो इतनी ज्यादा महंगी चीज खरीद जरूर लेगा, पर जैसे ही बाहर निकलेगा तो असल में महसूस होगा कि शायद ये खर्चा करने की जरूरत नहीं थी। सिर्फ और सिर्फ एक लोगों के लिए इतना पैसा खर्च करना आप जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे और इस चीज को लेकर के बाद में परेशान होते हुए नजर आ सकते हैं। खासतौर पर ऐसे समय में शॉपिंग करते वक्त, रुपए खर्चते वक्त आपको बहुत बहुत ज्यादा सोच समझ करके आगे बढ़ना चाहिए, लॉजिकल होकर के बढ़ना चाहिए। मेंटली खास तौर पे ऐसे समय में फैमिली मेंबर्स या खास जो छोटे हैं घर के अंदर, उनके द्वारा आपको मानसिक तनाव ज्यादा मिल सकता है। मोबाइल खराब कर दिया है, मोबाइल पानी में बच्चों ने डाल दिया है, कंप्यूटर है, कंप्यूटर हैंग हो गया है तो उसको खराब कर दिया जाए, इन चीजों से ज्यादा परेशान रहेंगे कि काम करने जाना है और घर वाले सबके सब बच्चे जो हैं वो परेशान ज्यादा कर रहे हैं। ऐसे समय में फूट करके रिएक्शन भी आप दे सकते हैं।
यहां पर नौकरी पेशा इंसान को खास तौर पे चेतावनी दे रहा हूं कि अपने कलीग्स जो हैं उनके साथ में आज के दिन कैसी भी हालत क्यों ना हो, बना करके आगे बढ़ने की बात रहेगी। गुस्सा दिखा देना, डांट देना या फिर कोई कमी गिना देना सबके सामने, ऐसा करने से साफ तौर पे आपको बचने की जरूरत है। अगर करते हैं ऐसा तो मान करके चलिए कि 10 रुपए के नुकसान की जगह 100 का नुकसान आपको सामने वाला जो कलीग है जिसकी आप बुराई कर रहे हैं वो थमा सकता है। शुभ रंग रहेगा ऐसे में ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं सिंह राशि की। थर्ड हाउस में चंद्रमा मित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 41 डॉट्स हैं। ये सिचुएशन जो है ये 100% कहने के लिए मीटर पे आपको बोल रहा हूं कि 100% पॉजिटिव है। ये सिचुएशन ड्रीम्स कम ट्रू वाली सिचुएशन बन सकती है, जिसे हम कहते हैं कि अचानक से बहुत ज्यादा कोई बड़ा लाभ हो वो इस समय में देखने को मिल सकता है। हेल्थ वाइज कोई परेशानी नहीं है, हेल्थ में काफी ज्यादा इस समय में आप बेटर डिसीजंस लेते नजर आएंगे। घर में, परिवार में भी काफी ज्यादा सुख शांति आपको नजर आने वाली है, तो यहां पे किसी गुड न्यूज को भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। खास तौर पे यहां पर सफलता जिसे कहते हैं, मेहनत के द्वारा, संघर्ष के द्वारा वो सफलता इस समय में आपको प्राप्त होने वाली है। काफी दिनों से जिस चीज को लेकर के परेशान थे कि रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, सेल्स नहीं हो पा रही, उस चीज में इस समय में आप आगे बढ़ते हुए नजर आने वाले हैं। इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज इस समय में अवश्य ही आपके सामने आएंगी, पर बहुत बहुत ज्यादा यहां पे सोच समझ करके इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं पेपर वर्क में उलझ सकते हैं। शुभ रंग रहेगा ऐसे में आपके लिए पर्पल रंग, शुभ अंक रहेगा नंबर 7। अब बात करते हैं कन्या राशि की। आपके लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 38 डॉट्स जो 45% सपोर्ट भी दे रहे हैं। अब यहां पर 45% सपोर्ट मिल रहा है, खास तौर पे अपने आप को चिंता मुक्त होकर के आगे बढ़ने की बात रहेगी। हेल्थ वाइज यहां पे परेशानी नहीं है, जो खास तौर पे बड़े बुजुर्ग हैं आपको फिर भी मैं कह सकता हूं आंखों को लेकर परेशानी इस समय में आपको हो सकती है, या खास तौर पे अगर आई स्पेशलिस्ट के पास में आप जा रहे हैं तो वहां पे जो टेस्टिंग है, उसके बाद में जो कंसल्टेशन है, उसमें बहुत ज्यादा आपका समय जाएगा जो आपको परेशान कर सकता है। पर व्यापारी वर्ग और नौकरी पेशा लोगों की बात करता हूं तो ऐसे समय में आपको चिंता मुक्त होकर के काम करने की जरूरत है। क्या हो चुका है, क्या हो सकता है, इन सब चीजों को छोड़ के प्रेजेंट में आज के दिन फोकस कीजिए। मैं आपको गाइड करने के लिए यहां पर हूं। अपने काम पे फोकस कीजिए जो आपके पास में आज के दिन बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम हो, चाहे वो पेमेंट्स को लेकर के है, तो उस पर आज के दिन फोकस कीजिए। कहीं ना कहीं किसी पेमेंट की डेडलाइन गुजरने वाली है जो आपको बहुत बुरे तरीके से इफेक्ट कर सकती है। वाद विवाद से दूर रहते हुए अपने घर को और घर के रिलेशंस को इस समय में संभालने की कोशिश कीजिएगा। खास तौर पे यंगस्टर्स जो हैं, आपको एक चीज बता दूं कि अगर कोई भी प्रपोजल को लेकर के आप आगे बढ़ रहे हैं, अपने प्यार को व्यक्त करना चाहते हैं, तो आज के दिन ऐसा करने की गलती मत कीजिएगा। आसपास के लोग चने के झाड़ पे अवश्य चढ़ा रहे होंगे। काफी ज्यादा फेवरेबल समय भी आपको नजर आ रहा होगा कि शायद आज अगर मैं इससे बात करता हूं तो मेरी बात स्वीकार ली जाएगी, पर ऐसे समय में ही मुंह के बल गिरने वाली सिचुएशन आपके सामने आ सकती है।
सबके लिए हंसी का पात्र आप बन सकते हैं, मजाक का पात्र बन सकते हैं। इसके लिए अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए, अपने ईगो के लिए ऐसी चीजों में आज के दिन आगे मत बढ़िएगा। अगर रिलेशनशिप में भी हैं तो आज के दिन एक डिस्टेंट अपने रिलेशनशिप में आपको जरूर रखना होगा। शुभ रंग रहेगा सिल्वर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं तुला राशि की, और आपके लिए इस समय में राशि भाव में ही चंद्रमा है। वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल 85% आपके दिन को पॉजिटिव बना देंगे, जिसके कारण सांसारिक सुख सुविधाएं की यहाँ पे आप बात कर सकते हैं, अच्छी कमाई की बात कर सकते हैं। खास तौर पे जो यहाँ पे कंसल्टेशन बिजनेस से जुड़े हैं, ब्रोकरेज का काम करते हैं, प्रॉपर्टी से रिलेटेड आप काम करते हैं, चाहे वो कंस्ट्रक्शन है, इंटीरियर डिजाइनिंग है, उसके इलेक्ट्रिकल्स का काम है, तो जो भी आप हैं, मैन पावर खास तौर पे जो है, आपको आज के दिन फायदा बहुत ज्यादा मिलने वाला है। ऐसे समय में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज आपके सामने आएंगी और उसकी तरफ आपको जरूर आगे बढ़ना चाहिए है। यहां पर यंगस्टर्स खासतौर पे ऑपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्शन ज्यादा रहेगा, तो वहीं अट्रैक्शन के साथ में जो आपके ऑब्जेक्टिव हैं उस रिलेशनशिप को लेकर के या उस अट्रैक्शन को लेकर के, उसको आपको अलाइन करने की जरूरत है अपने बेसिक नीड्स के साथ में। संपत्ति का सुख कहें, घर परिवार का साथ कहें, काफी ज्यादा अच्छी बातें कहें, ये सभी चीजें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे खास तौर पे नौकरी पेशा इंसान अपने प्रमोशन की बात आगे छेड़ सकता है, या फिर ये भी कर सकता है कि दूसरी जॉब के लिए इस समय में अप्लाई कर दे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, वहीं जन्म तारा का साथ है। ओवरऑल ये सिचुएशन मिलकर के 80% नेगेटिविटी तो यहां पे ही आ गई। अष्टक वर्ग में 29 सपोर्ट जो आपको मिल रहा है वो 20% ही सपोर्ट देने वाला है। ऐसे समय में नींद पूरी ना होना, चिड़चिड़ापन, फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, बहुत ज्यादा गुस्सा यानी कि नाक पर रहना, ये इस समय में आपको देखने को मिल सकता है। काम में फोकस नहीं कर पाए, काम कर रहे हैं, बीच में इरिटेशन ज्यादा आती है, आसपास के लोग अपनी मदद मांगने के लिए आपके पास में आते हैं, तो उन चीजों से आप गुस्सा ज्यादा होते नजर आएंगे। तो वहीं आज के दिन जिसको हम कहते हैं कि एक हाथ से पैसा कमाते हैं तो दूसरे से उड़ा भी देते हैं, यही चीज आज के दिन आपके साथ में भी है और यही सिचुएशन सबसे ज्यादा हावी रहने वाली है कि एक जगह जहां से हम कमा रहे हैं तो सामने ही सामने खर्च अनाप कर रहे हैं, बेतहाशा आप यहां पे खर्च करते नजर आएंगे, चाहे वो स्वयं के ऊपर है, अपने फ्रेंड्स के ऊपर है, अपने घर परिवार पर है। जिस चीज से सिर्फ और सिर्फ बर्बादी हो, यानी कि पैसों की बर्बादी हो, वो इस समय में आप करते नजर आएंगे। तो इससे आपको बहुत बहुत ज्यादा संभल करके रहना है। खास तौर पे ऐसी ही जगह पर किसी ऐसे इंसान से मुलाकात हो सकती है, आज ही ऐसे किसी इंसान से मुलाकात हो सकती है जो आपसे ज्यादा बड़ा हो, यानी कि ओहदे में कह सकते हैं, फाइनेंशियली कह सकते हैं, रिस्पेक्ट में कह सकते हैं, एज में कह सकते हैं, जो आप जहां स्टैंड करते हैं आपसे आगे स्टैंड करता है और आपके ऐसे रवैये को देख के, बिहेवियर को देख करके सामने वाला आपको आपकी जगह दिखा दे। ऐसे में बहुत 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 ज्यादा संभल करके आपको अपने आप को आगे बढ़ाने की जरूरत है। क्या कहते हैं, किससे कहते हैं, इस चीज पे इस समय में आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू।
अब बात करते हैं धनु राशि की, और धनु राशि के लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, पर यही नहीं, अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स मिल रहे हैं और संपत तारा का साथ। ये सिचुएशन 100% आपके लिए पॉजिटिव बनाता है और खास तौर पे ऐसे समय में कंट्रोल मिलता है अपने फाइनेंसेस पे, अपनी फैमिली पे, अपने रिलेशनशिप में, अपनी थिंकिंग पे। और कंट्रोल जब मिलता है तो इंसान ज्यादा स्पीड में आगे बढ़ता है। मान लीजिए कि आपकी जिंदगी जो है, आज का दिन जो है वो एक हाईवे है, हाईवे खाली है, गाड़ी आपके पास में स्पोर्ट्स कार है, जितनी जोर से आप भगा सकते हैं, जितनी जल्दी आप अपनी गोल पे पहुंच सकते हैं, वो कोशिश इस समय में आप कीजिए। अच्छे लोग आपको रास्ते में मिलेंगे जो आपको गाइड करेंगे, अच्छी यहां पे सुख सुविधाएं देखने को मिलेगी। ओवरऑल दिन पॉजिटिव रहेगा तो लक का फेवर जो है वो खास तौर पे आज के दिन में चार चांद लगाने का काम करेगा। स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं नहीं है, मेंटल क्लैरिटी बहुत ज्यादा है, गोल आपके पास में है और इन चीजों में सिर्फ और सिर्फ बढ़ोतरी, वृद्धि ही देखने को मिलेगी कि चाहे वो पैसों की कहें, रिश्तों की कहें, अपने इन्फ्लुएंस की कहें, नेम ऑफ फेम की कहें, इसके लिए तैयार रहिएगा। यंगस्टर्स ऐसे समय में जिनके घर में शादी होने वाली है आज के दिन, या आप स्वयं हैं धनु राशि के जिनकी आज शादी है, तो मान करके चलिए कि आज का दिन one of the most special days of your life हो सकता है। जो चीज चाहते हैं, जो सोचते हैं, वो सपने इस समय में साकार होते नजर आ सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं मकर राशि की, और आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ भी है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स भी हैं। ओवरऑल सिचुएशन जो आपके लिए यहां पे बनती है वो 100% पॉजिटिविटी की बनती है। नेम ऑफ फेम की प्राप्ति इस समय में आपको जरूर होगी। जो मेहनत कर रहे हो उस मेहनत का परिणाम इस समय में आपको मिलेगा। अटका हुआ पैसा था, कोई बहुत समय से टाल रहा है, तो इस समय में आप बहुत ज्यादा एग्रेसिवली आगे बढ़ के अपने उस पैसे को निकलवाने में सफल हो जाएंगे। चाहे हम पब्लिक रिलेशंस की बात कहें तो वहां पे भी आज के दिन छक्के पे छक्के आप मारते नजर आएंगे कि हर जगह जिस इंसान से मिलते हैं उसको इन्फ्लुएंस कर लेंगे, चाहे वो लग्जरी के कारण है, जो आप कैरेक्टरिस्टिक्स हैं आपकी, जो आपका टोटल ऑरा है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, बहुत अट्रैक्टिव है, तो लोग अपने आप की आपकी तरफ खिंचे चले आ सकते हैं। ऐसे समय में इस बात का जरूर ध्यान रखें कि जो लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं वो कैसे हैं, क्या वॉक ऑफ लाइफ से आते हैं, कैसा उनका रवैया है, कैसा उनका बिहेवियर है, क्या उनका प्रोफेशन है, इस बारे में जांच पड़ताल करते हुए ही लोगों को अपने भीतरी सर्कल में यानी कि इनर सर्कल में आप इस समय में प्रवेश करने दीजिएगा। वरना अक्सर देखा गया है कि जहां पे पॉजिटिव टाइम पीरियड है वहां पे आपने उनसे बहुत फायदा कमाया, पर जैसे ही नेगेटिव टाइम पीरियड आता है तो ऐसा ही इंसान पलट करके वार भी कर सकता है। इसके लिए अपने आप को बचाव की स्थिति में पहले रखिएगा, पहले कॉशियस होकर के अपने अंदर इनर सर्कल में आप किसको एंट्री देते हैं इस पे ध्यान रखिएगा।
यहाँ पे सोने चांदी में खास तौर पे इन्वेस्टमेंट्स आप करते हुए नजर आ सकते हैं, या अगर नहीं प्लान कर रहे थे तो आज के दिन कर लीजिए, क्योंकि इससे आपको फायदा जरूर कमाने का मौका मिलने वाला है। शुभ रंग रहेगा ऐसे में आपके लिए सिल्वर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं कुंभ राशि की, और आपके लिए नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए सेवेंटी फाइव परसेंट सपोर्ट की है। ऐसे समय में धार्मिकता की तरफ रुझान ज्यादा रहेगा, इंटरेस्ट ज्यादा रहेगा, मंदिर की तरफ परिवार के साथ में जाने की प्लानिंग ज्यादा रहेगी। वीकेंड है तो वीकेंड में ऐसे समय में कोशिश आप ये करते नजर आएंगे कि परिवार के साथ में कहीं शहर के बाहर अगर कहीं मंदिर है तो वहां पे घूम करके आते हैं। अगर ऐसी प्लान नहीं है तो स्वयं में भी ये चीज देखेंगे कि आज के दिन आस्था ज्यादा है, विश्वास है कि मेरे साथ में गलत नहीं हो सकता, मैं ज्यादा अच्छे से कर रहा हूं, जो मेरी मेहनत है वो रंग जरूर लाएगी। और ऑप्टिमिस्टिक बिहेवियर इस समय में ज्यादा आप में देखने को मिलने वाला है और यही चीज आपके जीत के लिए जरूरी है। छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हर कोई इंसान फेस करता है, वो आपको भी आज के दिन फेस करनी होगी, पर उन प्रॉब्लम से आप आगे बड़ी आसानी से बढ़ते नजर आने वाले हैं। पैसों को लेकर के फिर भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। इर्रैशनल होकर के पैसे दान करना, इर्रैशनल यानी कि ये कि सही सोच के साथ में नहीं, गलत होते हुए आगे बढ़ना, इससे आपको बचना होगा। कहीं ना कहीं पे घर परिवार जो है आपको अगर टोकते हैं, मना करते हैं, तो उनकी बात इस समय में सुनिएगा और उसे मानिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं मीन राशि की, और आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, विपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल 25% के आसपास में सपोर्ट देने का काम करेंगे। पर ये आज का दिन जो है ये कष्टकारक हो सकता है। कहीं ना कहीं पे ऐसी चीजें ऐसी चीजें फेस करने को मिल सकती हैं जो मेंटली आपको झंझोड़ के रख दें। कहीं ना कहीं घर परिवार के साथ में जो रिश्ते हैं वो इस समय में खराब होते नजर आ सकते हैं। जो सपोर्टर्स हैं वही विद्रोह करना शुरू कर दें। ऐसे समय खास तौर पे बिजनेस के अंदर आपको कहूंगा कि कोई भी पैसे देने की जब बात होती है, कोई लोन आपसे लेना चाहता है, चाहे कोई सगा संबंधी है, कोई फ्रेंड है, आज के दिन आपके पास में आता है कि कुछ पेमेंट चाहिए है, वापस जल्दी लौटा देंगे, तो मान करके चलिएगा ये सिर्फ और सिर्फ बटर पॉलिसी है कि आपसे पैसे ले लें और उसके बाद में आप ही को घुमाते रहें। इसके लिए बहुत ज़्यादा सोच समझ के आगे बढ़िएगा। खासतौर पर ऐसे समय में यह भी कहूंगा कि अपने दाम्पत्य जीवन में जितनी ज़्यादा मधुरता से बात कर सकते हो उतना ज़्यादा कीजिएगा। सामने वाला एक चांटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो, गांधी जी कहते ही थे। वही प्रिंसिपल आज के दिन अपनी लाइफ में आपको अप्लाई करना है। अगर नहीं करेंगे तो मान करके चलिए कि दाम्पत्य जीवन में जो तूफान उठेगा वो कहीं ना कहीं ससुराल पक्ष के भी कदम जो हैं आपके घर तक जरूर पहुंचा देगा। शुभ रंग ऐसे में रहेगा व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर।
तो ये तो हुआ आज का राशिफल। आशा करता हूं आपको ये राशिफल पसंद आया होगा। और ऐसे में ही आपसे एक छोटी सी विनती है, अगर आप इस चैनल को देखते हैं और आज का राशिफल डेली फॉलो करते हैं तो आप सभी के लिए खुशखबरी कह सकते हैं कि वार्षिक राशिफल यानी कि 2024 का राशिफल आप सभी की राशि के लिए इस चैनल पर अब उपलब्ध है। अब देखिए, उसे समझिए और आने वाले साल में क्या करना है और क्या नहीं करना है उसकी प्लानिंग अभी से करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आने वाला साल कई राशियों के लिए ऐसे समय को लेकर के आ रहा है जो आपके बड़े से बड़े सपने को सच कर सकता है। वहीं चाहे शनि की साढ़े साती ही क्यों ना हो, पर वहां पर भी आपको फायदे दिलवा सकता है। उपाय क्या करने हैं, कहां पे सावधानी बरतनी है और कहां पर बेबाक होकर के आपको आगे बढ़ना है, उन सभी की जानकारी आपको वार्षिक राशिफल में मिल रही है। तो वहीं दिसंबर का राशिफल भी अब इस चैनल पर उपलब्ध है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिए, क्योंकि दिसंबर महीना कैसा है, क्या यहां पे फायदा है, वो आपको मालूम चल जाए कि नए साल में आप कदम रखें उससे पहले ये जो 2023 का आखिरी महीना है, इसमें हम बहुत अच्छे से मेहनत करके बहुत अच्छी फायदे कमा करके फिर नए साल में अपने कदम रखें, शुभ कदम रखें। मैं ये कहूंगा, हमेशा की तरह प्रार्थना यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।